शब्दों की तशकरी मुझे आती नहीं बस मेरे दिल के जजबात लिखता हूँ मैं तेश भक्ती की बाते नहीं सीधा मर मिटने की बात लिखता हूँ भारत मा को भगवान मेरा मेरे गुरू का नाम आजाद लिखता हूँ अब कुछ लाइने जवाने हिंद के लिए कहना चाहूँगा सुनिएगा जहां कोहरे में ठकी आतं की गोलिया खूमती है वहां इंतचार के अगला दिन कब आएगा जहां रातों में मोते जिस्म ढूंडती है वहां उजाला सुभे का कौन देख पाएगा कभी सो फुट की उचाईयों पर कभी पाताल जैसी खाईयों पर ये जिन्दगी ऐसी कौन जी पाएगा मगर खड़ा है फिर भी सीना ताने जवाने हिंद दुस्मन से भी लड़ जाएगा हिंबत के कोई कदम तो रखते हिंबत के कोई कदम तो रखते जमीने हिंद पर वो बेमोत ही मारा जाएगा कभी जुका नहीं न जुक सकता ये केसरिया यूही लहराएगा हिंद के दुश्मनों को जवाब देना चाहूँगा सुनेगा के मेरा वतन खरीदना चाहते हो एक हटी खातिर बिख जाओं तुमसा हाल नहीं है मेरा के मेरा वतन खरीदना चाहते हो एक हटी खातिर बिख जाओं तुमसा हाल नहीं है मेरा ये खिलोना नहीं जो बिख जाए ये इमान है चीनी माल नहीं है तेरा सुनेगा जहां बाप की पगड़ी खुदा बराबर मा की इज़त देवी बराबर यहां जान से बढ़कर इमान है जहां मुचों के खातिर मर जाएं यह मुचों वाला हिंदुस्तान है यह मुचों वाला हिंदुस्तान है तुम भाई कहकर गला काट दो हम अंजान के लिए जानवार दे तुहर हरकत से बेइमान है मूचों का तो सवाल नहीं उठता ये भिन मूचों का पाकिस्तान है ये भिन मूचों वाला पाकिस्तान है आप सभी देशवासियों को गनतंत्र दिवश की हार्दिक शुब कामनाएं अगर कवीता पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेर जरूर कीजिएगा जै हिंद जै भारत लेखक आशी श्यादव की कलम से